हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. Idli खाने का मज़ा तब आता है जब इडली सॉफ्ट या फ्लफी हो। आज मैं आपके साथ वो सारे टिप्स शेयर करूंगी जिससे इडली काफ़ी सॉफ्ट बने और बिल्कुल फ्लफी बने, और साथ ही बताऊंगी कि बाजार जैसा सांभर घर पर कैसे तैयार करें। और नारियल की चटनी की पूरी रेसिपी भी मैंने इसी वीडियो में बताई है, क्योंकि अगर बिल्कुल परफेक्ट idli sambhar बनाने तो उसके लिए आपको ये रेसिपी पूरी एंड तक देखनी होगी दोस्तों, क्योंकि इसमें मैंने पूरी कंप्लीट रेसिपी तैयार की है आप लोगों के लिए। और इस रेसिपी को देखने के बाद आप कहीं और नहीं जाएंगे। और idli sambhar सभी को पसंद आते हैं और जब हमारा मन करे तब हम इसे बना सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर मैं रवा सूजी वाली इडली बना रही हूँ जो बिल्कुल झटपट से बिना कोई झंझट के बन जाएगी और इतनी ज़्यादा फ्लफी बनेगी कि आप दाल की इडली भी खाना नहीं पसंद करेंगे इसके आगे। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए मैं बना लेती हूँ ये पूरी रेसिपी और आप इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आप वीडियो पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी पहली वीडियो आपके नोटिफिकेशन पे आ जाए। Thank you so much दोस्तों। तो यहाँ मैंने दाल ले ली है। ये दाल मैंने तुअर की दाल ली है जिसे अरहर दाल भी ले कहते हैं। ये दो कटोरी दाल ली है दोस्तों। अब हम इसे बॉइल्ड करेंगे। इसमें आपको जो वेजिटेबल अच्छी लगती है वो आप डाल सकते हैं, पर लौकी, कद्दू और ये जो मैंने डाली है ये गवार फली है दोस्तों। करी पत्ते भी हम इसमें डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा ही हमें पानी डालना है ताकि कुकर से निकले ना और ये जल्दी से बॉइल्ड हो जाए। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा कलर के लिए हल्दी पाउडर लिया है दोस्तों, और खुशबू के लिए हम यहाँ पे थोड़ी सी हींग भी डाल सकते हैं। वैसे हम फ्राई करेंगे इसे जब हींग ज़रूर डालेंगे। अलग अलग तरीके से सांभर बनता है, कोई डायरेक्ट भी बनाता है दोस्तों, पर डायरेक्ट में उतना अच्छा स्वाद नहीं आता है जितना कि अच्छे से बॉइल्ड करके और हम कढ़ाई में बनाएंगे दोस्तों इसे। तो आप इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब मैंने इसको दो विसिल लाने के लिए रख दिया है गैस पे। अब हम यहाँ पे इडली की तैयारी करते हैं। दो कटोरी मैंने यहाँ पे रवा सूजी ले ली है, जिसे आप रवा भी बोलते हैं। उसके बाद हम इसमें छाछ डाल रहे हैं दोस्तों। अगर आपके पास दही है तो आप दही भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे छाछ ली है दोस्तों। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। दो घंटे के लिए मैंने इसे रेस्ट पे रखा था दोस्तों, ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए और हमें बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। तो आप भी इस तरह से रेस्ट पे रख सकते हैं। उसके बाद हमारा ये सांभर की जो वेजिटेबल है ये बॉइल्ड हो चुकी थी, तो अब हम इसे निकाल के फ्राई करेंगे दोस्तों। यहाँ मैंने तीन चम्मच तेल ले लिया है। तेल मैंने थोड़ा ज़्यादा ही लिया है क्योंकि सांभर में अच्छा ही लगता है ये तेल। मसालेदार हम बिल्कुल मार्केट जैसा सांभर बना रहे हैं। यहाँ पे मैंने राई और जीरा का तड़का लगा दिया है दोस्तों। अब हम इसमें ऊपर से थोड़ी सी और हींग डालेंगे। अब यहाँ पे मैंने मिर्ची काट के रखी है वो ऐड कर लेंगे, कड़ी पत्ते डाल देंगे और बारीक प्याज भी हम इसमें डाल देंगे दोस्तों। तीनों को अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक पकने देंगे। फ्रेंड्स, इसे आप हिला लीजिएगा थोड़ा थोड़ा करके।
उसके बाद हम इसमें अब बेसिक से मसाले ऐड करेंगे दोस्तों। मसाले ऐसे होने चाहिए कि बिल्कुल ना ज़्यादा स्पाइसी हो और ना बिल्कुल कम हो। एकदम मार्केट स्टाइल में अगर अपने को बनाना है तो पूरा बैलेंस होना चाहिए दोस्तों मसाले का। यहाँ मैंने थोड़े से टमाटर डाल दिए हैं। अब टमाटर पकने के लिए हम नमक भी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच नमक ले लिया है। डेढ़ चम्मच ही मैंने लाल मिर्ची पाउडर ले लिया है। आधा चम्मच यहाँ पे मैंने ली है हल्दी पाउडर। एक चम्मच लिया है यहाँ पे सूखा धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है गरम मसाला। आप चाहें तो गरम मसाला स्किप भी कर सकते हैं। अब अगर बिल्कुल सांभर वैसा ही चाहिए मार्केट स्टाइल में तो उसके लिए मैं यहाँ पे सांभर मसाला ऐड कर रही हूँ। आप कोई भी सांभर मसाला ऐड कर सकते हैं दोस्तों। उससे क्या है ना कि मार्केट वाली खुशबू आ जाएगी, जैसे कि हम सांभर मार्केट में खाते हैं उसी तरह का। और जो ये बॉइल्ड हुई सब्जी है वो हम इसमें डाल देंगे। अब इसकी थिकनेस के अकॉर्डिंग आप पानी ऐड कीजिएगा दोस्तों। अगर आपको राइस के साथ खाने हैं या फिर इडली के साथ खाने हैं तो इसे थोड़ा सा पतला करना पड़ेगा, इसीलिए मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स इसमें। और अगर आपको थोड़ा सा थिकनेस वाला चाहिए सांभर तो उसके लिए आप ऐसे मोटा भी रख सकते हैं, थोड़ा गाढ़ा भी रख सकते हैं। उसके ऊपर से मैंने इसमें डाली इमली खटाई के लिए और अच्छी सी खुशबू आ जाए सांभर में, इसके लिए मैंने सूखी मेथी ऐड कर ली है दोस्तों। अब आपको थोड़ा स्पाइसी चाहिए तो आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं, पर हमें यहाँ पे खट्टा मीठा बनाना है तो मैं यहाँ पे इसमें गुड़ का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास गुड़ ना हो तो आप शक्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। और सांभर हमारा बनकर तैयार हो गया है। चलिए अब हम इडली का बैटर देख लेते हैं दोस्तों। देख सकते हैं आप आधे से ज़्यादा ये बैटर थोड़ा सा फूल गया है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। नमक से टेस्ट अच्छा आ जाता है, इसीलिए हम इडली में नमक डालते हैं। अब कुछ लोग इसे डायरेक्ट बना लेते हैं, पर मैं यहाँ पे तड़का लगा रही हूँ। इडली में तड़का जो लगता है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप भी, भी इसे स्किप ना करें और लगाइए। उसके लिए मैंने यहाँ पे तेल गरम कर दिया है। अब कुछ मैंने यहाँ पे राई डाल दी है, थोड़ी सी हींग डाल दी है जिससे खुशबू बढ़िया आएगी। आप चाहें तो इसमें भी कड़ी पत्ते ऐड कर सकते हैं, पर यहाँ पे नहीं पसंद है मुझे, इसीलिए मैं नहीं कर रही हूँ। उसके बाद आप इसे जल्दी से लगा के ढक दीजिएगा ताकि इसकी खुशबू इसी के अंदर रहे। अब यह ढक दिया है, तब तक हम इसमें ऑयल ग्रीस कर लेते हैं। ये इडली मेकर है, इस पर आप बारी बारी से सब जगह ऑयल ग्रीस कर लीजिएगा ताकि हमारी इडली बिल्कुल से निकल जाए और बिल्कुल चिपके ना। ये एक तरीका होता है दोस्तों जिससे क्या होता है कि बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और जल्दी से पक जाएगी इडली। तो चलिए तेल तो गार्निशिंग कर लिया है, अब इडली का बैटर हम निकाल देते हैं। अच्छी खुशबू आ गई इसमें। अब बिल्कुल फ्लफी और सॉफ्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक पैकेट इनो का यूज़ कर रही हूँ। ये फ्रूट इनो है, आपके पास जो अवेलेबल है वो इनो आप इसमें डाल सकते हैं दोस्तों। और अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिएगा। अब इस बैटर को बिल्कुल भी रखना नहीं है। जहाँ पे हमने ये मेकर में तेल लगाया था वहीं पे आप इसे ट्रांसफ़र कर देंगे दोस्तों, ताकि ये क्या है कि बिल्कुल फुली फुली इडली हमारी बनेगी। अगर आप इस बैटर को रख देंगे तो इनो की जो गैस है वो सारी निकल जाएगी, इसीलिए आप ध्यान रखिएगा। जैसे ही आप इनो डालिएगा वो बिल्कुल लास्ट में डालिएगा और उसके बाद इसको बैटर को इसमें ट्रांसफ़र कर दीजिएगा।
देख लीजिए इस तरह से आप सारे चम्मच की सहायता से इसे भर दीजिए। अब हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, पानी अच्छे से गर्म हो गया इस इडली मेकर में। तो हम ये तीन ही प्लेट जो हमने तैयार की है वो हम इसमें डाल देंगे और इसे ढककर 15 से 20 मिनट के लिए पका लेंगे दोस्तों। 15 से 20 मिनट बाद आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि ये इडली पकी है या नहीं। अगर नहीं पकी है तो 5 मिनट और आप इसे रख दीजिएगा, पर ये पक जाएगी दोस्तों। चलिए अब हम नारियल की तैयारी कर लेते हैं। नारियल की चटनी बना रहे हैं हम। हम नारियल को मैंने इस तरह से फोड़ लिया था, इसके छोटे छोटे से पीसेस कर लिए थे फ्रेंड्स। उसके बाद मैं यहाँ पे रोस्टेड चने डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसकी जगह चना दाल भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ते लिए हैं। कड़ी पत्ते इसमें मस्ट है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है, बिल्कुल साउथ इंडियन टाइप हमारा ये चटनी बनेगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिए दो हरी मिर्ची। अब मैं यहाँ पे खटाई के लिए वापस से इमली डाल रही हूँ दोस्तों, क्योंकि इसमें खटाई चाहिए। अगर आपके पास इमली नहीं हो तो आप दही का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है और एक कप मैंने यहाँ पे दूध डाला है दोस्तों, छोटा कप, जिससे कि अच्छी सी स्मूथ हमारी चटनी बनकर तैयार होएगी। बिल्कुल मार्केट स्टाइल में जैसे साउथ इंडियन डिश में खाई जाती है ये वाली नारियल की चटनी। इस तरह से आप इसे ट्रांसफ़र कर लीजिएगा। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का, क्योंकि तड़के के बिना ये चटनी अधूरी है दोस्तों। तो यहाँ मैंने पैन में ऑयल गरम कर लिया है, तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें हींग, जीरा और राई डाल देंगे। और ऊपर से मैंने दो साबुत लाल मिर्ची डाली है, जिससे कि बहुत ही परफेक्ट हमारी ये चटनी बनकर तैयार होगी। देख सकते हैं आप, तीनों स्टेप्स मैंने आपको बता दिए दोस्तों, इडली की, सांभर की और चटनी की। चटनी को आप इस तरह से तड़का लगाने का ढक दीजिएगा ताकि इसमें खुशबू अच्छी रहेगी और हमेशा रहेगी दोस्तों, जब तक आप खाएंगे तब तक। अगर आप इसे नहीं ढकेंगे तो इसकी खुशबू निकल जाएगी बाहर। अच्छे से तड़का लगाने के बाद इसे हिला देंगे और अब हिलाने के बाद इसे ढक कर रख देंगे दोस्तों। आप देख सकते हैं तीनों रेसिपी हमारी झटपट से बनकर तैयार हो गई है। आपका जब भी मन करे idli sambhar खाने का तो आप इस तरह की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। और ये रेसिपी आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसमें आपको तीनों स्टेप्स बताई है, नारियल की चटनी की, सांभर जो बिल्कुल मार्केट स्टाइल में हमारा बनकर तैयार हुआ है, और इडली जो बिल्कुल फ्लफी और सॉफ्ट बनी है। तो चलिए देख लेते हैं इडली को। 20 मिनट हो चुके थे, ये देखिए बिल्कुल फूल चुकी है, जितना हमने बैटर डाला था उससे डबल हो चुकी है दोस्तों ये। अब मैं आपको इसको निकाल के बता देती हूँ फ्रेंड्स। आप इसे 5 से 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दीजिएगा, ताकि अच्छे से ठंडा होकर ऑटोमेटिकली ही इजीली निकल जाएगी दोस्तों। मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब आप देखिए इसमें जाली हो गई है, दोनों तरफ जाली पड़ी है, इसका मतलब ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लफी है दोस्तों। खाने के बाद मुंह में बिल्कुल घुल जाती है ये वाली इडली।
बहुत सारी महिलाओं की ये शिकायत होती है दोस्तों कि हमारी इडली फूलती नहीं है सूजी की, या फिर बिल्कुल फ्लफी और सॉफ्ट नहीं बनती है। तो ये रेसिपी देखने के बाद आपको इस तरह की कोई शिकायत नहीं आएगी, क्योंकि आपके आंखों के सामने मैं दिखा रही हूँ कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लफी बनी है हमारी इडली। चलिए अब हम ये जो सांभर है इसे भी ट्रांसफ़र कर लेते हैं बाउल में, और मैं आपको दिखा देती हूँ कि बिल्कुल कितना परफेक्ट कंसिस्टेंसी का ये सांभर बनकर तैयार हुआ है दोस्तों। इसी तरह से आप घर पर ज़रूर बनाइएगा इस सांभर को, और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। अगर आपने ये वाला सांभर बना लिया तो आप फिर कोई सांभर की रेसिपी नहीं देखेंगे दोस्तों, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से मैंने बनाया है आपके लिए। अब चलिए नारियल की चटनी हम देख लेते हैं कि किस तरह से हमारी नारियल की चटनी बनी है, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है दोस्तों। इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा दोस्तों। ये देखिए मैंने पूरी थाली में इसे सजा दिया है। इडली, नारियल की चटनी, हरी मिर्ची स्किप आप कर सकते हैं, अगर आपके पास हो तो आप इसमें इंजॉय कर सकते हैं हरी मिर्ची के साथ। ये सांभर बनकर तैयार है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूँगी, इसीलिए आप इस चैनल को बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तों। Thank you so much for watching my video and enjoy कीजिए इस idli sambhar को।